सतना शहर के कोलगवां थाना क्षेत्र में एक महिला की बका मारकर हत्या कर दी गई। घोरडांग में सनसनीखेज वारदात को अंजाम देने के बाद आरोपी साइकिल से ही भाग निकला। जानकारी के मुताबिक कोलगवां थाना अंतर्गत घूरडांग में रिलायंस टावर के पास रहने वाली कुसुम उर्फ सुमन पति राम प्रसाद कुशवाहा की बका मारकर हत्या कर दी गई। ये सनसनीखेज वारदात मृतिका के जेठ राम लखन कुशवाहा ने अंजाम दी। जिस वक्त राम लखन ने कुसुम पर हमला किया, वह अपने निर्माणाधीन घर के अंदर कुछ काम कर रही थी। उसका जेठ राम लखन पीछे से आया और उसने कुसुम के ऊपर बका से हमला कर दिया। बचाव करते हुए कुसुम पलटी तो बका का वार उसके चेहरे पर लगा। कुसुम घर से भागकर बाहर आई और सड़क पर दौड़ने लगी। आरोपी उसका पीछा करता रहा। उसने कुसुम पर वार किया तो वह किराना दुकान के पास गिर पड़ी। आरोपी ने उसके गर्दन, सिर, छाती पर दनादन कई बार हमले किए। पीछे से आए मोहल्ले के एक व्यक्ति ने बचाव की कोशिश की तो आरोपी ने उसे भी धमका दिया। आरोपी के इन हमलों से पीड़िता की मौत हो गई। शुरुआती जांच में सामने आया कि मृतिका का पति रामप्रसाद और आरोपी रामलखन आपस में चार भाई हैं। आरोपी कुछ वर्षों पहले कहीं चला गया था। इस बीच मृतिका के पति समेत शेष तीन भाइयों ने उस जमीन का बंटवारा कर लिया जिसमें वो रह रहे थे। उसके पहले उन्होंने नजूल की उस जमीन का आवंटन भी प्राप्त कर लिया। लगभग 3 साल पहले आरोपी वापस आ गया। उसने आकर अपना हिस्सा मांगा तो मृतिका के पति और अन्य भाइयों ने हिस्सा देने से मना कर दिया। तो मृतिका के पति और अन्य भाइयों ने हिस्सा देने पर तो सहमति जता दी, हालांकि उससे जमीन के आवंटन और बंटवारे में खर्च हुई रकम मांग ली। इससे नाराज होकर वह विवाद करने लगा। इसी बीच मृतिका के पति और उसके देवरों ने अपनी जमीन पर घर बनवाना शुरू कर दिया। आरोपी इस पर केस दायर कर स्थगन ले आया, लेकिन उस मुकदमे का फैसला मृतिका के पक्ष में हो गया, लिहाजा उसने दोबारा निर्माण शुरू करा दिया। आरोपी ने मृतिका को घर का काम रुकवाने को कहा, लेकिन काम नहीं रुका तो इसी बात से नाराज होकर आरोपी ने कुसुम की हत्या कर दी।
यही क्या, ये घूरडांग में महावीर वार्ड है। यहाँ पे एक सुमन कुशवाहा नाम की महिला रहती थी। उनके पति का नाम राम प्रसाद है। और सुमन के जो पति हैं उनको चार भाई थे और चार भाइयों के सम्मिलित में कोई एक ज़मीन खरीदी गई थी काफ़ी पहले। उसी ज़मीन में जो आरोपी है राम लखन, वो भी अपना हक मांग रहा था। कोर्ट कचहरी में भी गया था, मुकदमा हार गया था। क्योंकि सुमन उस ज़मीन पर कुछ कंस्ट्रक्शन करवा रही थी। आज वो राम लखन कुशवाहा आया और उसी रंजिश, ज़मीनी रंजिश को लेके एक धारदार हथियार से कुसुम के गले में वार किया पहले घर के अंदर। वहाँ से भागी तो रोड में आके फिर उसने कई वार किए, जिससे कुसुम की मौत हो गई है। हम लोग आरोपी के तेजी तलाश रहे हैं, जल्दी गिरफ्तार करें।